हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज का जो टॉपिक जो है हमारे डिस्कशन के वो है International Affairs. तो International Affairs के ऊपर पूरे हफ्ते की जो Current Affairs है उन्हीं के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप competitive exams के लिए प्रिपरेशंस कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो इसको जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का जो प्रोग्राम जो है वो शुरू करते हैं। तो आज का पहला जो टॉपिक है वो है अभी ओपीईसी सचिवालय ने fourth high level meeting of the OPEC India dialogue, उसकी जो ये जो मीटिंग जो है उसकी मेज़बानी की है और इसकी सह अध्यक्षता धर्मेंद्र प्रधान और मोहम्मद सानुसी बरकिंडो ने की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी 5 November 2020 को ओपीईसी पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन, इसने जो है, सचिवालय ने जो है वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ओपीईसी जो इंडिया डायलॉग जो है आ, उसकी फोर्थ जो कि हाई लेवल जो ये जो मीटिंग जो थी उसकी मेज़बानी की। और इस मीटिंग में जो है अध्यक्षता केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और ओपीईसी के जो महासचिव है मोहम्मद सानुसी बरकिंडो उन्होंने की। और इस मीटिंग की जो मतलब की पॉइंट जो है वो है इस पर चर्चा की गई थी कि तेज़ी से बदलते वैश्विक ऊर्जा परिदृश्य, ऊर्जा चुनौतियों पर काबू पाने वैश्विक तेल मूल्य तंत्र, ओपीईसी और इसके भागीदारों द्वारा तेल बाजारों को संतुलित करने और भारत के लिए जो है तेल आपूर्ति सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए किए जा रहे उपाय हैं। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। Then अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है अभी नॉर्डिक, भारत ने जो है नॉर्डिक बाल्टिक सीआईआई कॉन्क्लेव जो है उसको वर्चुअल तरीके से जो है आयोजित किया है और इसमें जो है विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भाग लिया। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी 5 November 2020 को जो है विदेश मंत्रालय एमईए और भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई ने जो है on innovation driven partnership for growth in a new world इस टॉपिक पर जो है एक भारत नॉर्डिक बाल्टिक कॉन्क्लेव का आयोजन किया और इसे जो है डेनमार्क की shipping company M A E R S K ने प्रायोजित किया था। और भारतीय पक्ष का जो अभी जो प्रतिनिधित्व है वो केंद्रीय मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर और विदेश मंत्रालय के सचिव पश्चिम विकास स्वरूप, सचिव आर्थिक संबंध ई आर राहुल छाबड़ा और संयुक्त सचिव मध्य यूरोप ने नीता भूषण ने किया। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
और अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है India Italy virtual bilateral summit 2020 की जो सह अध्यक्षता है उसकी अभी इटली के ग्यूसेप कॉन्टे और नरेंद्र मोदी जो कि भारत के प्रधानमंत्री है, उन लोगों ने की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो India Italy virtual bilateral summit 2020 को अभी आयोजित किया गया था, जिसकी सह अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इटली के जो प्रधानमंत्री है प्रो ग्यूसेप कॉन्टे उन्होंने की थी। और दोनों ही नेताओं ने जो है अभी द्विपक्षीय संबंधों की रूपरेखा की समीक्षा की और कोविड नाइन्टीन महामारी सहित आम वैश्विक चुनौतियों के खिलाफ जो सहयोग है उसको मजबूत करने की अपनी प्रतिबद्धता की भी पुष्टि की। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। और नेताओं ने जो है राजनीतिक, आर्थिक, वैज्ञानिक और तकनीक, तकनीकी अंतरिक्ष और रक्षा सहयोग सहित कई मुद्दों पर चर्चा की और उन्होंने जो है पंद्रह जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, यानी कि एमओयू है, उस पर भी साइन किए हैं। साथ ही साथ 2020 से 2024 के लिए जो है एक्शन प्लान भी अपनाया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी जो कि अभी और एक जो टॉपिक जो है वो फोर्थ इंडिया फिलीपींस संयुक्त आयोग द्विपक्षीय सहयोग पर जो है वर्चुअल तरीके से इसको आयोजित किया गया था। और ये जो द्विपक्षीय सहयोग पर भारत फिलीपींस संयुक्त आयोग की चौथी बैठक है वो सिक्स November 2020 को वर्चुअली इसको आयोजित की गई थी। इसकी जो सह अध्यक्षता है केंद्रीय मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, विदेश मंत्रालय एमईए और टेओदोरो लैक्सिन जूनियर सचिव फिलीपींस गणराज्य के विशेष सॉरी विदेश विभाग के सचिव ने की थी। और दूसरा और एक जो टॉपिक जो है, पहले जो वर्चुअल इंडो अफ्रीका शिखर सम्मेलन है उसको आयोजित किया गया था, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने इसको संबोधित किया था। तो अभी IMC chamber of commerce and industry, Indian Manchester chamber और Africa business news CNBC Africa द्वारा आयोजित पहला जो इंडो अफ्रीका समिट है फोर्थ से सिक्स November 2020 को आयोजित किया गया था। इसे जो है केंद्रीय मंत्री पीयूष वेद प्रकाश गोयल, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने संबोधित किया। इसका जो उद्देश्य जो था, इसका जो एम था वो है भारत और उपसहार उप सहारा अफ्रीका के जो नेताओं को है वित्त, भू राजनीति, बुनियादी ढांचा, फार्मा, प्रौद्योगिकी और संचार के क्षेत्र में सहयोग के अवसर दिखाते हुए साथ लाए। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक है, अभी इंटरपोल ने जो है दो साइबर अपराध के जो साइबर क्राइम के जो उससे संबंधित जो संचार सेवाएँ हैं वो बनाई हैं और ये उससे रिलेटेड है। तो इंटरपोल ने जो है समय पर खुफिया जानकारी के आधार पर अधिक प्रभावी और समन्वित कार्रवाई सुनिश्चित करने के लिए जो है कानून प्रवर्तन एजेंसियों और अन्य हितधारकों के बीच में साइबर क्राइम से संबंधित संचार की सुविधा के लिए दो सुरक्षित और लचीली सेवाएँ बनाई हैं। ये इस प्रकार के है कि साइबर अपराध ज्ञान विनियम, सॉरी, विनिमय सी के कार्यक्षेत्र और साइबर क्राइम सहयोगी प्लेटफॉर्म ऑपरेशन। तो ये पहला वाला जो है वो साइबर अपराध ज्ञान विनिमय सी के कार्यक्षेत्र, ये सामान्य गैर पुलिस जानकारी को संभालता है और विश्व स्तर पर सभी प्रासंगिक उपयोगकर्ताओं के लिए खुला है। और ये जो है इन उपयोगकर्ताओं को नवीनतम साइबर क्राइम रुझानों, रोकथाम रणनीतियों, पहचान तकनीकों और ये जो है पहचान तकनीकों और जाँच तकनीकों पर चर्चा करने में सक्षम बनाता है। और दूसरा जो है साइबर क्राइम सहयोगी प्लेटफॉर्म ऑपरेशन, वो अपनी तरह का पहला यह कानून प्रवर्तन कार्यों में सहायता करता है, केवल परिचालन हितधारक तक ही ये सीमित है। और केंद्रीय जाँच ब्यूरो भारत के लिए इंटरपोल में नोडल एजेंसी है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक है चार से छः November 2020 तक सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे जो है उनकी नेपाल की तीन दिवसीय यात्रा का अवलोकन किया गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी जो भारतीय के सेना प्रमुख है जनरल एम एम नरवणे, तो उन्होंने जो है भारत और नेपाल के बीच रक्षा और सुरक्षा के क्षेत्रों सहित समग्र संबंधों को मजबूत करने के लिए फोर टू सिक्स November 2020 तक नेपाल का दौरा किया है। और उन्होंने जो है नेपाल सेना प्रमुख पूर्ण चंद्र थापा के आधिकारिक निमंत्रण पर नेपाल का दौरा किया। जनरल एम एम नरवणे के साथ उनकी जो पत्नी जो है वीणा नरवणे वो भी थी, जो भारतीय सेना के army wives welfare association A W W A की अध्यक्ष है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है November सात से इक्कीस 2020 से नीति आयोग का जो एम और सीरियस रूस ने चौदह दिवसीय AIM Sirius innovation programme 3.0 है उसको लॉन्च किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी सेवन November 2020 को नीति आयोग ने जो है यानी national institution for transforming India उसका अटल इनोवेशन मिशन यानी कि एम और सीरियस रूस ने भारतीय और रूसी स्कूलों स्कूली बच्चों के लिए जो है AIM Sirius innovation programme 3.0 नाम से एक जो 14 डे का एक लंबा सा मतलब सात से इक्कीस नवंबर 2020 तक एक वर्चुअल प्रोग्राम को लॉन्च किया है। और ये जो है कोविड नाइन्टीन के बीच इस श्रृंखला का यह पहला आभासी नवाचार कार्यक्रम है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। देन अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है वर्जिन हाइपरलूप ने जो है अमेरिका में हाइपरलूप पॉड में पहली बार मानव परीक्षण पूरा किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी वर्जिन हाइपरलूप ने जो है 8 नवंबर 2020 के Las Vegas United Nations America में जो है 500 मीटर डेवलप परीक्षण सुविधा में हाइपरलूप पॉड में पहला मानव परीक्षण जो है वो सफलतापूर्वक पूरा किया है। और जोस जिगेल सह संस्थापक और मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी वर्जिन हाइपरलूप और सारा लुचियान वर्जिन हाइपरलूप के यात्री अनुभव के निर्देशक हाइपरलूप पर सवारी करने वाले दुनिया के जो है पहले लोग थे। और उन्होंने जो है नव आवरण XP2 वाहन में 15 सेकंड में 500 मीटर की जो यात्रा है वो की है, जो कि 107 मील प्रति घंटे एक सौ बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुँच गए। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है यूके के लॉर्ड गैरी ग्रिमस्टोन ने जो है यूके आईबीसी का जो doing business in India report 2020 उसको लॉन्च किया है और ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी United Kingdom India Business Council UK IBC doing business in India report 2020 के जो सिक्स्थ एडिशन है उसका शीर्षक doing business in India the UK perspective उसको ब्रिटेन के निवेश मंत्री लॉर्ड गैरी ग्रिमस्टोन ने अपनी भारत की आभासी यात्रा के दौरान भारतीय उद्योगपतियों द्वारा एक गोलमेज सम्मेलन में लॉन्च किया है। यानी कि राउंड टेबल एक जो समिट है मीटिंग है, उसमें लॉन्च किया है। और रिपोर्ट के अनुसार जो है, सर्वेक्षण में शामिल यूके के व्यवसायों में से 66 परसेंट ने जो है प्रगतिशील सुधार और समर्थन और सेवा प्रदाताओं की उपलब्धता, कुशल श्रम और आपूर्ति श्रृंखला जैसे घटकों में सुधार के कारण भारत में व्यापार करना आसान पाया है। विशेष रूप से तीसरे वर्ष के लिए महाराष्ट्र अधिकतम वृद्धिशील सुधार के साथ राज्य के रूप में सामने आया है। इसके बाद कर्नाटक, दिल्ली, गुजरात और तमिलनाडु है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी और एक जो टॉपिक जो है वो है निर्मला सीतारमण ने जो है फ़र्स्ट जो ब्रिक्स वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के जो गवर्नरों की मीटिंग है उसमें भाग लिया है। तो अभी भारत के जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमण, उन्होंने अभी फ़र्स्ट जो ब्रिक्स वित्त मंत्री यानी कि मतलब नाइन नवंबर 2020 को केंद्रीय वित्तीय और कॉर्पोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमण ने जो है अभी वर्चुअली रशिया की जो।
अध्यक्षता में एक जो ब्रिक्स यानी कि ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का एक जो संगठन है ब्रिक्स, उसकी अभी वित्तीय मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नर्स के बैठक में भाग लिया है। और ये जो कार्यसूची जो है 2020 में G twenty group of twenty Saudi presidency जो बुनियादी ढांचा निवेश और न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी की सदस्यता के विस्तार को प्रोत्साहित करने के लिए एक डिजिटल मंच है, इसके परिणामों पर चर्चा करना। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है अभी बीएमआई रैंकिंग 2019 में भारत जो है वो एक सौ छियानवे स्थान पर है और नीदरलैंड्स जो है वो शीर्ष स्थान पर है। और ये जो मतलब लिस्ट जो है वो अभी लांस द लैंसेट में प्रकाशित हुए हैं। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो विभिन्न देशों के किशोरों के बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स की समीक्षा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मेडिकल जर्नल द लांसेट में प्रकाशित हुई है, जिसके अनुसार भारत को जो है बीएमआई के संबंध में 196th रैंक पर रखा गया है और भारत के 19 साल के लड़के और लड़कियों के पास 20.1 का जो बीएमआई है वो है, जिसका मतलब है कि वे दुनिया में सबसे कम के हैं। और भारत के लड़कों ने 5.46 फीट की औसत ऊंचाई के साथ 180वें स्थान पर, जबकि लड़कियाँ जो है, लड़कियों ने 5.06 फीट की औसत ऊंचाई के साथ एक सौ one hundred eighty two eighty one hundred eighty two rank पर रही है। और नीदरलैंड जो है देश का सबसे लंबे सड़कें और लड़कियों, सबसे लंबे लड़के और लड़कियों की जिसकी उम्र उन्नीस वर्ष है तो उसी के साथ जो है टॉप पे है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वह है रशिया के व्लादिमीर पुतिन द्वारा आभासी तरीके से अध्यक्षता की गई राज्य 2020 के एससीओ परिषद के बीसवें जो शिखर सम्मेलन है वो आयोजित किया गया और 16 जो दस्तावेज है उनको अपनाया गया है इसमें। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी टेंथ November 2020 को Shanghai cooperation organisation SCO counselling council of states C H S two thousand twenty के आभासी ट्वेंटी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन है उसकी अध्यक्षता रूस के जो राष्ट्रपति है व्लादिमीर उन्होंने की है, व्लादिमीरोविच पुतिन ने उन्होंने की है, जहाँ पे भारतीय प्रतिमंडल का जो नेतृत्व जो है वो है भारत के जो प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी, उन्होंने किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। और ये जो वर्चुअल प्रारूप में आयोजित पहला एससीओ शिखर सम्मेलन था वो और 2017 में पूर्ण सदस्य बनने के बाद भारत ने तीसरी बैठक में ये भाग लिया था। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, भारत के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने जो है मालदीव की दो दिवसीय यात्रा का समापन किया है तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो भारत की जो विदेश सचिव है एफ एस हर्षवर्धन श्रृंगला, उन्होंने अभी 9 से 10 नवंबर 2020 को मालदीव की जो दो दिवसीय यात्रा है उसका समापन किया है। और कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण हुए विघटन के बाद से यह यात्रा दो पक्षों के बीच उच्च पहली उच्च स्तरीय व्यक्तिगत बातचीत होगी। और इसका जो मेन जो पॉइंट जो है, यात्रा के दौरान जो है एफएस ने मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह को जो है प्रमुख द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए बुलाया है। और उन्होंने जो है प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए विदेश मामलों, पर्यटन और युवा और खेल के मालदीव मंत्री मंत्री मालदीव के स्पीकर मोहम्मद नशीद से भी मुलाकात की। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी और एक जो टॉपिक है, अभी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी यूएस ने जो है दुनिया के टॉप टू परसेंट साइंटिस्ट की जो लिस्ट जो है वो जारी की है, जिस सूची में चौदह सौ बिरानवे जो है वो भारतीय है, तो ये उसी से रिलेटेड है। और Stanford University United States US ने दुनिया के टॉप जो टू परसेंट साइंटिस्ट जो है उनकी एक सूची जारी की है। सूची में जो है एक lakh one lakh fifty nine thousand six eighty three व्यक्ति और one thousand four ninety two Indian जो है उनको जगह मिली है। और साइंटिस्ट को जो है, साइंटिस्टों को जो है उनके शोध पत्र के अंतर्राष्ट्रीय मूल्यांकन के आधार पर वैश्विक सूची में चुना गया है। अधिकांश भारतीय आईआईटी, भारत, भारतीय औद्योगिक सॉरी प्रौद्योगिकी संस्थान और आईआईएससी भारतीय विज्ञान संस्थान जैसे प्रीमियर संस्थानों से है। और ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, इंडिया और नेपाल ने जो है व्यापार को बढ़ावा देने के लिए अभी जो कि तीसरा जो एकीकृत चेक पोस्ट है उसका निर्माण शुरू किया है, तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 12 नवंबर 2020 को भारत और नेपाल के नेपालगंज नेपाल में जो तीसरी एकीकृत चेक पोस्ट है आईसीपी, उसके निर्माण का शुभारंभ किया है, जो कि मालवाहक ट्रंकों ट्रकों की सीमा पर आवाजाही को सुचारू करने के लिए एक छत के नीचे सीमा शुल्क और आव्रजन सुविधाएँ लाएगा और भारतीय पक्ष में भाग का निर्माण रुपैडीहा उत्तर प्रदेश में किया जाएगा।
और जो है कि भारत सीमा के भारतीय और नेपाल दोनों किनारों पर जो है आईसीपी का निर्माण करेगा। आईसीपी में जो है वेयर हाउसिंग, रिफ्रिजरेटेड कार्गो सुविधाएँ, चिकित्सा संयंत्र और पशु संगरोध क्षेत्रों और ड्राइवरों और यात्रियों के लिए जो है सुविधाएँ जैसी सुविधाएँ होगी। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है पीएम मोदी, जो कि भारत के प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी, उन्होंने अभी virtual seventeenth Asian India में 2020 जो है इंडिया समिट 2020 उसमें भाग लिया है। तो ये उससे रिलेटेड टॉपिक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आसियान के वर्तमान अध्यक्ष वियतनाम के प्रधानमंत्री गुयेन जुआन फुक के साथ आभासी सत्रहवें जो एशियन भारत शिखर सम्मेलन 2020 है उसकी सह-अध्यक्षता की है। और ये जो शिखर सम्मेलन है उसमें सभी 10 एशियन सदस्य राज्यों के भागीदारी देखी गई है। और ये जो शिखर सम्मेलन का जो फोकस है दक्षिण चीन सागर और आतंकवाद सहित सामान्य हित और चिंता के क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा करना था। और ये जो शिखर सम्मेलन है उसके दौरान भारत ने Covid nineteen Asian response fund में US one dollar one US dollar million का जो योगदान है वो देने की घोषणा की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। और अभी शिखर सम्मेलन के दौरान जो है भारत ने Covid nineteen Asian response fund में वन मिलियन यूएस डॉलर का जो योगदान है वो देने की घोषणा की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। और अभी अभी और एक जो टॉपिक जो है वह इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आईईए की रिपोर्ट के अनुसार जो है नवीनीकरण 2020 विश्लेषण और 2025 के लिए पूर्वानुमान भारत का रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर कोविड 19 के बाद जो है सबसे बड़ी ग्रोथ दिखेगा। और भारत 2020 स्तरों की तुलना में 2021 में जो है अपनी हरित ऊर्जा क्षमता को दुगुना करेगा। और चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा संचालित दुनिया भर में अक्षय ऊर्जा क्षमता के नए परिवर्धन उसको भी अभी 2020 में लगभग 200 गीगावाट यानी कि जी डब्ल्यू के रिकॉर्ड स्तर पर उस तक पहुँचने की उम्मीद है। और then और एक जो नेक्स्ट जो टॉपिक जो है वो है टी एस त्रि तिरुमूर्ति, उन्होंने जो है फोर्टी फोर्थ जो एनुअल जी सेवेंटी सेवन विदेश मंत्रियों की जो बैठक जो है उसको संबोधित कर किया है उन्होंने। तो ये उससे रिलेटेड है। तो 12 November 2020 को संयुक्त राष्ट्र में जो है भारत की स्थायी प्रतिनिधि यूएन राजदूत टी एस त्रिमूर्ति तिरुमूर्ति सॉरी उन्होंने जो है आभासी तरीके से।
सेवेंटी सेवन की जो समूह जी सेवेंटी सेवन के विदेश मामलों के मंत्रियों की फोर्टी फोर्थ एनुअल बैठक मतलब एनुअल मीटिंग को जो है एड्रेस किया है। और ये जो मीटिंग जो है उसी के दौरान उन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी से एक मजबूत और स्थायी वसूली की दिशा में ग्लोबल साउथ के अपने सहयोगियों के साथ काम करने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को दोहराया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के पूरे हफ्ते के Current Affairs के वीडियो के साथ। और तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा, Like Share और Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए। So please keep watching our videos, like share and subscribe. Take care, जय हिंद।